हाय गाइस, कैसे हैं आप? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं आप अवध यूनिवर्सिटी जो अयोध्या में है, राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी की बात करने वाले हैं। तो इस यूनिवर्सिटी में 2021 में जो एग्जाम होने वाले हैं अभी जुलाई में, आपको पता है इक्कीस जुलाई से होने वाला था, अब तो थोड़ा पोस्टपोन हो गया इक्कीस जुलाई वाला पेपर, वो चौदह अगस्त को होगा। बाईस जुलाई से आपके स्टार्टिंग हो जाएंगे पेपर। तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा जो भी छात्र BSc 3rd year में है तो केमिस्ट्री का यहाँ आप देख लेके आए, आपका केमिस्ट्री का जो आप देख रहे हैं 3rd पेपर है, तो फर्स्ट और सेकंड पेपर मैंने अपलोड कर रखा है। आपको पता है केवल 3rd year वालों के पेपर होना है, बीए बीएससी B.Com वालों के, ठीक है, अंतिम वर्ष के छात्रों की परीक्षा होनी है, तो वो भी सारे के सारे पेपर होंगे, first paper second paper third paper होगा, लेकिन डेढ़ घंटा का पेपर होगा, उसमें थोड़ा सा चेंजेस होगा, बस यही कि आपको पेपर के क्वेश्चन जो होंगे वो कम होंगे, बाकी सब कुछ वही होगा, ठीक, जो पहले पैटर्न बनता था भाई। तो मैं जो जो क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ उन क्वेश्चनों को आपको पढ़ लेना है, बाकी कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपको फेल नहीं होने दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, सच बता रहा हूँ, मैं आपके साथ रहूंगा हमेशा, हर परिस्थिति में आपको फेल नहीं होने दूंगा। बस जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ कि पचानवे परसेंट प्लस ले लेना मुझसे। जो जो क्वेश्चन आप याद करके जा रहे हैं, पेपर होते ही आप मुझे सेंड कर देना, जैसे आपका पेपर हो, अपने घर पहुंचे, कुछ भी हो, आप मुझे पेपर को सेंड करेंगे। मेरा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप जैसे मुझे शेयर करेंगे मैं तुरंत उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। देखो मैंने इतने क्वेश्चन बताए और यही क्वेश्चन रिपीट हुए हैं सारे के सारे। आप वीडियो देख लेना, आप विश्वास हो जाएगा, तुरंत आप वही क्वेश्चन देख पाएंगे जो एग्जाम में आ रहा है। पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, श्रोडिंगर समीकरण के बारे में आप अच्छे तरीके से देख लेंगे और साई साई का महत्व क्या होता है। हुक का नियम याद कर लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, ठीक है। दृढ़ रोटेटर क्या होता है इसको भी आपको याद करना है। मैंने देखिए बैलेंस बॉन्ड थ्योरी में balance bond theory first paper बता रखा है, तो फर्स्ट पेपर का आपको पहले ही याद है तो इसको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Molecular orbital theory first paper में बता रखा है। देखिए जब मैंने फर्स्ट पेपर में आपको बता दिया फर्स्ट पेपर में, तो आपको पढ़ना जरूर है, क्योंकि ये फर्स्ट देखिए ये 3rd पेपर में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, 3rd पेपर में आ सकता है। तो इसलिए देखिए जो हमने फर्स्ट पेपर में पढ़ा है वही 3rd पेपर में लिख देगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वही होने वाला है, ठीक है। द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है आप इसको याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। मुलरता मुललता में अंतर आपको याद करेंगे, इन दोनों की परिभाषा याद करेंगे। बोहर का सिद्धांत, उनकी सीमाओं को याद करेंगे। क्वांटम प्रभाव को याद करेंगे। हाइड्रोजन ऑर्बिटल्स क्या होते हैं उसको याद करेंगे। संकरित कक्ष से बोला जाता है, आप याद कर लीजिए अपने बुक नोट्स गैस पेपर जिससे भी आप तैयारी कर रहे हैं उस पर टिक लगा लीजिए, उस पर टिक लगा लीजिए। इसके अलावा कुछ और नहीं पढ़ना है। देखिए जब जब हम अवरक्त स्पेक्ट्रम पढ़ते हैं तो अवरक्त स्पेक्ट्रम दो प्रकार के बटे होते हैं, एक होता है परमाणु स्पेक्ट्रम, एक होता है आणविक स्पेक्ट्रम। इन दोनों स्पेक्ट्रम के बारे में आईआर स्पेक्ट्रम जब पढ़ेंगे तो वहां आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद में हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत आप याद करेंगे। हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत, संकरण को याद करेंगे जिसमें एसपी एसपी संकरण होता है, sp2 संकरण होता है, sp2 hybridization, SP SP sp3 hybridization जो होता है उनको आप याद करेंगे। उसके बाद में रमन इफेक्ट को याद करेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है रमन इफेक्ट और स्पेक्ट्रोस्कोपी, ये इसके अंतर्गत ही आ जाता है पूरा क्वेश्चन। आप रमन स्पेक्ट्रम, रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी, ये पूरा एक क्वेश्चन आएगा, लॉन्ग क्वेश्चन में आपको बनेगा। तो उसके बाद में बल नियतांक क्या होता है आप इसको याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा चुंबकीय प्रवृत्ति का मापन ग्वाई विधि से करिए। चुंबकीय प्रवृत्ति का मापन ग्वाई विधि से भी पूछ लेता है या फिर आपसे फेराडे विधि से भी पूछ लेता है। आपके गैस पेपर में जिससे भी दिया हो आप उसे याद कर सकते हैं।
क्वांटम दक्षता क्या होती है उसको आप याद करेंगे। क्वांटम नंबर जैसे होते हैं वो भी आप पढ़ेंगे। क्वांटम संख्या देखिए, क्वांटम नंबर को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। क्वांटम नंबर, स्पिन क्वांटम संख्या, चक्रीय क्वांटम संख्या, ठीक है, चार क्वांटम संख्या का होता है, चारों को देखेंगे। कृष्ण का विकिरण को आप देखेंगे, ब्लैक बॉडी रिएक्शन जो रिडक्शन होता है उसको आप याद करेंगे, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। आप इस क्वेश्चन को टिक लगा लीजिए। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन को हमें टिक लगाना है, ध्यान से देखेंगे। देखिए सब छात्र, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आइंस्टीन का प्रकाश तीव्रता का नियम। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इतना ज्यादा रिपीट होता है, बहुत ज्यादा देख सकते हो, बहुत ज्यादा ये रिपीट होता है। इस क्वेश्चन को आप जरूर याद करके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, देख सकते हो, हिमांक का अवनमन, इसको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट हम जाएंगे और यहाँ कराएंगे प्लांक के विकिरण का क्वांटम सिद्धांत, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, इसको आप याद करेंगे। और साथ ही साथ विद्युत चुंबकीय विकिरण के बारे में याद करेंगे। इस मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा एग्जाम 2021 के लिए, जो अवध यूनिवर्सिटी के छात्र हैं। क्यूरी वाइज नियम क्या होता है इसको आप याद करेंगे, और साथ ही साथ वैद्युत द्विध्रुवीकरण क्या होता है इसको आप याद करेंगे, और आप साथ ही साथ इस क्वेश्चन को भी याद करेंगे। ये सब सारे सारे शॉर्ट में क्वेश्चन में आपको देखने को मिलेंगे। ये है देखिए ग्लॉसी तो जो कह सकते हैं मोसिटी समीकरण है उसको आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है चुंबकीय आघूर्ण किस प्रकार आयोजन संबंधित होता है, कोई दिक्कत नहीं है, इस क्वेश्चन को याद करने की जरूरत नहीं है। यदि हो सके आपके बुक में नोट्स गैस पेपर में हो तो लगा लेना। संदीप्ति क्या है इसको आप याद करेंगे, उसमें अभिक्रिया को याद करेंगे और प्रदीप्ति को याद करेंगे, और साथ ही प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद करेंगे। राउल्ट का नियम याद करेंगे, राउल्ट का नियम मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। वाल्ट का नियम याद करेंगे, ठीक है, कह सकते हैं लेवार्ट और वायर का नियम मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। उसके बाद में आपको जाता है प्रकाश वैद्युत प्रभाव क्या होता है, फोटो इफेक्ट जो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है उसको आप याद करेंगे। उसके बाद में क्वथन का उन्नयन को छोड़ने की दीजिए, और इसको देखिए वो ये पेज दोबारा से रिपीट हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, ये पेज जो है वो दोबारा से रिपीट हो चुका है। तो आप इतने क्वेश्चन को परासरण विलयन हो सके तो परासरण विलयन को भी आप याद कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जो जो मैं आपको बता रहा हूँ यही क्वेश्चन को आपको याद कर लेना है। आप देख सकते हो यही क्वेश्चन सारे के रिपीट होंगे, इसके अलावा बाहर कुछ भी एग्जाम में नहीं पूछने वाला है। और हाँ, यहाँ से कुछ भी बाहर नहीं आने वाला है, जो मैंने आपको क्वेश्चन दे दिए इससे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा। इन क्वेश्चनों को आपको अपने बुक नोट्स गैस पर जो भी है जिससे आप तैयारी कर रहे हैं उस पर टिक लगा लेना है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपसे पिचानवे परसेंट यहाँ से ले लेना, 95% यहाँ से आने वाला है, कुछ भी बाहर नहीं आएगा। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, और पेपर होते ही आप मुझे पेपर को भेजना, मैं आपको दिखाऊंगा पूरा सोल्यूशन, एक एक क्वेश्चन वहीं से रिपीट होगा जो मैंने आपको दिए है, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला है। देखिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और सभी दोस्तों के लिए लव यू दिल से यार, ठीक है। और हाँ, पेपर को तुरंत भेज देना जैसे ही हो जाए। व्हाट्सएप नंबर मैंने आपको बोल रखा है seven zero three seven three two seven eight three eight पर। Thank you.